मादुर्देश की गौले शर्मी प्रदेश की सांस्कृतिक पर्याचन धर्म एवम आध्यात मत्री उश्ट ठाकु ने मिरांगना महराणी लक्षी बाई के बलिदान इस्तली की पवित्रमिटी कलश मिनी इस पावन धरा की पवित्रमिटी को 15 नमबर को पोपाल में आयोजे ज देशबर में फिल्म अभिनेतरी और पदम श्री ससमानित कंगना रनौत द्वारा देश की आजादी को लेकर दिये गए बयान पर सियासत गर्माई हुई है इसी कड़ी में मत्रदेश की संस्कृती मंत्री उशा ठाकुड ने सपष्ट किया है आजादी आजादी होती है इस है कि पदमश्री उन्हें दुसरे कारे के लिए दिया गया है और यहां अलग मामला है ऐसमें पदमश्री की वापसी की मांग करना अनुचित है अब कि अब करना आज करना अब करेंगरेश की बात आप छोड़िये वो जो चाहें कहें पर भारती जनता पार्टी सदेव मानेव कल्याण का चंता करते हुए राजनीती करते हैं हमारे जनजाती नायक वीरसा मुंडा जी का जन्मदिन हम मनारे 15 नवंबर को और उन मानायक का परचे आने वाली पीड़ी से हो इस उद्देश से वराट कारिकम को मर्दपदेश की सरकार ने किया है बहुत सारी जनकर लियानकारी योज्या है पैसा एक सहित जनजाती भाई बैनों को उस दिन समर्पित की जाएगी आजादी आजादी है और आजादी के उन सब महान करांतिकारियों को उन सपूतों को आज नमन है आजादी की लड़ाई लड़ने का मौका आपको हमको नहीं मिला पर आजादी का अमरुत महसो मनाने का ये 75 वर्ष मनाने का मौका प्रभू ने हमको दिया आए हम सब महापुरुशों को याद करे उनको आदरंजली उनको शद्धानजली देना हम सब का परम करतव्य है क्योंकि उन्हें निस्वारत भाव से अपना सब कुछ लुटाया इसलिए कि आप और हम आजाद देश में रह सकें तो मैं सबसे प्रात्वा करती हूं कि इस पिचत्तर वे वर्ष में हर भारती अपने घर में कोई न फोई एक क्रांतिकारी जो उन्हें अच्छे लगते हूं उन्हें अपने घर में अवश्चे स्थाद दें तो हर आभिवेक्ति की स्वतंतता उसको है वो अपने विचार वेक्त कर सकता है पदमिश्री उनको जिस कारी के लिए मिली वो कारिभिन्य है वो निने हुआ समीती ने उनको इस लायक समझा और वो पुरुस्कार दिया क्यों आपने विचार वेक्ति के आप भी उसी आजादी की करांती कारी की भूमी पर भड़ी हुई है बीक तो भीक में तो आजादी मिल ही नहीं सकते आजादी संगर्षों से लाखों लोगों के बलदान से उनकी त्याग तपस्या से मिली है और अठासों सत्तावन से लेकर आज तक जो कुछ भी संस्कृति धर्म राष्ट के रक्षार्त करें उन सब महान सहनानियों को प्रण महापुरुषों के बलदान स्थले हमारी प्रेणा सुरूत होते हैं और आज महरानी लक्षेंबाई के चर्णों में कोटी-कोटी प्रणाम है और उन्हीं पंक्तियों को याद करते वे उन्हें नमन करना चाहते हूं जाओ रानी याद रखेंगे हम करतग्य भारतवासी होवे चुपतहास लगे सच्चाई को चाहे फासी तेरा इस मारक तू ही होगी तू खुद अमट नशानी है बुंदे लेहर बोलों के मूँ हमने सुनी कहानी है खुव लड़ी मर्दानी वो तो जहांसी वाली रानी उस जहांसी वाली रानी की वीरता उसका मातरत्व उसका वात्सले भाव भारत की प्रतेक नारी की रगरग में समाहित हो हम सब भी देश धर्म संस्कृती के रक्षार्थ ऐसा कुछ अपने जीवन में कर पाए इस प्रण के साथ इस मिटी को यहां से लेकर लेकर अबीब गं अंग्रीस का तो काम ही है विरोध करना अब जिस पावन नाम पर हमने अभीब गंज स्टीशन को किया है कमलापती वह बहुत ही शद्धे पूजने इतिहास के स्वर्णिम निर्माता है उस पावन नाम पर किसी को को यह वाइज ऑफ रैट्स के ग्वालिर से सागर्श शर्म की बूट